तो दोस्तों, आज हम लोग JAC 12th Board के रिड्यूस syllabus को देखेंगे, जो biology का होगा कि biology के कितने syllabus को रिड्यूस कर दिया गया है। ठीक है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि jac ने 25% syllabus को लगभग में रिड्यूस कर दिया है 2022 बोर्ड के लिए। ठीक है, जो लोग 2022 में बोर्ड देंगे 12th Board, उनके लिए। तो हम लोग यहाँ पे biology का syllabus डिस्कस करने आए हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, जीव विज्ञान। ठीक है, तो बिना टाइम पास किए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आप लोगों का स्वागत है आपके YouTube channel mskbminstitute में। ठीक है, देखिए biology में हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है, यदि उसकी बात करते हैं हम लोग, तो इसमें जो पहला चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो क्या लिखा हुआ है, सीमित पाठ्यक्रम हेतु चयनित पाठ का नाम। जो सीमित पाठ्यक्रम है, जो पाठ्यक्रम को सीमित किया गया, कम किया गया, उसमें से किस किस पाठ को चयनित किया गया है। चयनित किया रहेगा तो हाँ लिखा रहेगा, नहीं चयनित किया रहेगा तो नहीं लिखा हुआ रहेगा। उसके बाद यदि किसी चयनित पाठ के किसी उपखंड को नहीं चयनित किया गया तो उस उपखंड का नाम। यदि हम चयनित पाठ तो को ले रहे हैं, हाँ तो हम बोल रहे हैं, लेकिन उसमें से कोई उपखंड जो है उसका चयन नहीं किया गया तो उस उपखंड का नाम इधर मिलेगा। तो आप इधर देखिए, इधर पूरा तरह से खाली है, मतलब कोई उपखंड ऐसा नहीं है इसमें यदि हम लोग बात करते हैं तो। ठीक है, तो देखिए पहला जो चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। आप लोग अपने साथ बुक लेके बैठिए, ठीक है, ncert बुक देखिए और उसके बाद वहाँ से मिलाते रहिए, आप वहाँ पे मार्क कर लीजिए एक बार। Sexual reproduction in flowering plants, ये हम लोगों को पढ़ना है। ह्यूमन रिप्रोडक्शन, ये भी हम लोगों को पढ़ना है। रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ये भी हम लोगों को पढ़ना है। Principles of inheritance and variations, ये भी आ रहा है हमारे syllabus में। Molecular basis of inheritance, evolution नहीं आ रहा है, ध्यान दीजिए, जिसमें नहीं लिखा हुआ वो हम लोग के syllabus में नहीं आ रहा है। तो मैं इधर मार्क कर देता हूँ जो जो हम लोग के पास नहीं आ रहा है, 7 नंबर चैप्टर और 1 नंबर चैप्टर। ठीक है, अगला जो चैप्टर है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीजेज, वो पढ़ना है हम लोगों को। Strategy for enhancement in food production, ये हम लोगों को नहीं पढ़ना है। माइक्रोब्स ऑन ह्यूमन वेलफेयर, ये हम लोगों को पढ़ना है। ठीक है, देखिए ये तो हम लोग का biology का syllabus मैं बता रहा हूँ। आप लोगों ने यदि मैथ और फिजिक्स का syllabus नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शंस में जा सकते हैं, वहाँ पे आपको फिजिक्स और मैथ का भी वीडियो देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो देखिए 10वां चैप्टर हम लोगों को पढ़ना था, human microbes in human welfare. Biotechnology जो अगला जो चैप्टर है 11 number chapter, principles and processes, उसे भी हम लोगों को पढ़ना है। बायोटेक्नोलॉजी एंड इट्स एप्लीकेशंस, उसे भी हम लोगों को पढ़ना है। ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशंस, ये भी हमारे syllabus में है। इकोसिस्टम्स, और यहाँ पे जो नहीं है उसे, उसकी यदि हम बात कर रहे हैं तो बायोडाइवर्सिटी एंड इट्स कंजर्वेशन ये हम लोगों को इस बार के लिए नहीं पढ़ना है। इन्वायरमेंटल इश्यूज ये हम लोगों को पढ़ना है। तो कुल मिलाकर बात यदि करें हम लोग तो देखिए कौन कौन सा चैप्टर नहीं पढ़ना है। देखिए एक हुआ हम लोग का 15 नंबर चैप्टर और हम लोग के पास इधर था 1, 7 और 9, चार चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। 1, 7, 9 और 15, इस चार चैप्टर को हम लोगों को नहीं पढ़ना है। किसके लिए? biology का syllabus है ये, ठीक है। biology का syllabus यही रहा। हम लोग फिर से मिलते हैं अगले वीडियो में अगले चैप्टर के syllabus के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। और इस चैनल को शेयर ना करना भूलें अपने दोस्तों के साथ, और इसे लाइक करना भी ना भूलें। और यदि आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करते हुए चलें, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ।